नमस्कार बहुत सबागत है आपका मैं हूँ आपके साथ रुतू ग्यानवानी आप देख रहे हैं खबर दिन भर बात करेंगे अमरवाड़ा की अमरवाड़ा उप्चुनाव से जोड़ी ये बड़ी खबर है कमलेश शाह हूंगे बीजेपी उमीदवार बीजेपी ने प्रत्याशी बनाया है हाल ही में कॉंग्रस फोड़ कर बीजेपी में शामल हूए थैं बीजेपी में शामल हूने के बाद ये सीट खाली हूँ गई थी अमरवाड़ा का जिकरम कर रहे हैं यहां पर उप्चनाव होना है और उप्चनाव होने वाले हैं कमले शाह यहां से बीजेपी उमीदवार होंगे बीजेपी ने कमलेश शा को प्रत्याशी बनाया है वतादे हाल ही में कॉंग्रस छोड़कर बीजेपी में वो शामल हुए थे बीजेपी में शामल होने के बाद ये सीट खाली हुई थी और अब इस पर उप्चुनाव होने जा रहे हैं जहासे BJP ने कमलेड शा को मैदान में उतार रही है ज़ता जनकारी के लिए सहयो की शेलिंद्र अमрат साद जोड़ गए है शेलिंद्र उपचुनाव होना है अमर वाड़ा पे और उपचुनाव के लिए कमलेड शा को मैदान में उतार रहा है प्रत्यासी लेकिन इस बार चोकाने वाला रहा था कि कमलेस सा जब भाजपा से में जॉइन करे तो कहीं न कहीं कमलाद भी काफी नराज हुए थे और उन्हें मनाने गोशित के लेकिन अब बीजेपी ने उनको प्रत्यासी गोशित कर दिया है और यहाँ पर 10 जुलाई को जो मदान होना है तो पाइटी ने अपनी दरब से प्रत्य से चुनाओ अपना प्रत्यासी गोशित करके कमलेस सा को अपनी एक रंजनीती सामने ला दी है अब कॉंग्रेस के लिए चुनोती होगी और निश्चीति यहाँ पर 10 जुलाई को जो वोटिंग होना उसके पहले कॉंग्रेस भी अपना कोई अच्छा उमिदवार देगी तो होगी ठीक बहुत-बहुत शुक्रिया श्यालेंद्र कि खरगोंच से बड़ी खबरे नववाहिता का पहरण हुआ है बदमाशों ने अगवा किया ग्रामिलों की मदद से दो आरूपी गिरफतार हुए है अब तक पांच आरूपियों की गिरफतारी हुई है मांड़ी घटना आपको बता रहे हैं नव ववाहिता का अपहरण कर लिया गया गाउवालों की मदद से दो की गिरफतारी हुई बता दे इस पूरे मामले में अब तक पांच गिरफतारिया हो चुकी है सुक्ता गाउं के से नड़के आए थे इसे एक नड़की को अगवा किये थे इसमें से दो मौके में ही गिरफतार हो गए थे चार बाकी थे तीन को पुलिस ने आशुतोष हमारे साथ जुड़ गए आशुतोष नववाहता का पहरन हुआ था आरोप्यों की घरफतारी हो चुकी है पूछताच में क्या कुछ सामनी आया है अ आज आ और आशुतोष आवाज मिल रहे आपको आशुतोष आवाज मिल रहे आपको शायद हमारा संपर कुंसर नहीं हो पा रहा है परसे जुड़ने का प्रयास करेंगे पर आपको ये पूरा मामला बता दे जहां खरगोंड में नववाहिता का पहरण किया गया उसे अगवा किया गया उसके बाद ग्रामलों की मदद से दो की गिरफतारी हुई और इसके बाद सभी की गिरफतारी एक एक कर हो गई फिलहाल सभी से पूछता जारी है इन दोर का जिक्र करेंगे शिराब तसकरी पर शिकंजा कसा गया है पूलस ने बड़ी कारवाई को अंजाम दिया दो शिराब तसकर गिरफतार हुए भारी मातरा में अवैद शिराब भी बरामत की गई है बोरियों में छपा करके ये शिराब रखी गई थी अब ये बरामत कर ली गई है साथी साथ आपको बताएं ये शिकंजा बड़ा कसा गया है और दो शिराब तसकर भी गिरफतार हुए हैं साथी साथ भारी मातरा में अवैद शिराब जो इनके पास थी वो भी बरामत कर ली गई है बोरियों में छपा करके शिराब रखी गई थी जिसे बराम पुलू देव साय ने क्रिश्री वभाग के बैठक को लेकर क्रिश्री मंतरी राविचार नेताम ने बताया कि मुख्य मंतरी के निवास में क्रिश्री वभागों से संबंदत योजनाओं पर चर्चा हुई है। तो आसपास से विवस्था की जाएगी। कहीं शिकायत की कोई गुंजाईश ना हो इस पर ध्यान दिया जाएगा। क्रिश्री से संबंदत जित्ती योजनाओं है उसका लाब किसानों तक कैसे पहुँचे इसकी निगरानी कर रहे है। और मान्य मुक्रमंत्री जी की उपस्थिती में बैठक होने से विभाग के अधिकारियों का मनवल भी बढ़ेगा। और हम सब को काम करने के लिए एक नई दिसा भी। MP में PM श्री परेटन वायू सेवा का आगास हो गया। हिराज़्टानी भुपाल में सीम मोहन यादव ने इस सेवा का शुभारम किया। जिसके बाद भुपाल से पहली फ्लाइट जबलपुट पहुंची। जाग अबिनिट पंतरी राकेश सिंग और सांसद आशीश दुबे समेथ कई लोगों ने इसका स्वागत किया। आपको बता दे कि प्रदेश तरकार ने छए शेवा के बीच इस सेवा की शुभात की। और इस मौके पर सीम मोहन यादव ने कहा कि मौजूद दौर सुमाने मकाल की तरह है। हवाई यातायात के दिशा में हमें आगे बढ़ना है। एमपी में डॉक्टरों की टीम एर एमवुलेंस के साथ तयार है। कलेक्टर से समपर कर किसी की भी जान बचाई जा सकती है। में इसका लाग में देगा, खास करके संस्क्रति के हमारे ऐसी केंड़, जैसे हम लगी किल्वना करेंगे जो दिन बात जब हम दो जोते लिक को जोड़ने की तरह आगे बढ़ना है। जोंकारेश्व और महाकारेश्व, कम समय में इंदौर से भोपाल से जिसके बास समय की कम्याज के सबसे बढ़ी संक्रत प्रमा ही कहीं। एसे में कम समय में वो दर्शन जरके निकल के जाये। और आगे जाकर के एसे हारी धार्विकिस्तन और ओडशा, सल्कार्पूर, कट्नी या जो और अपने इस्थाने जिन इस्थारों को भी जोड़ेंगे। कांकेर सांसद ने न्यूज जिटी से बात चीट में कहा कि प्रधान बंतुरी ने हमें सरकारी यूज जुनाओं को जंजन तक पहुचाने, लोगों की भलाई की काम में जुटने की सलाती है, अब शेत्र में जाएंगे और 36 गड़ के विकास में योगदान देंगे। जनप्री नेता हैं और भारत के नहीं, दुनिया के सबसे लोगप्री नेता है नरेंद मोदी जी, और नरेंद मोदी जी तिसरी बार प्रधान मंत्री के रूप में सफत लिए, और ऐसा छड़, जो इतिहासिक छड़ जिसको कहा जाता है, उसमें हमें जाने का और सांसद बन मोदी जी ने सभी सांसदों से बात की सपत गरंड समारो के दौरान किस तरीके से अब तीसरी बार जो सरकार है वो काम करेगी, सांसदों को क्या लक्ष दिया गया है? मोदी जी ने इस पर्ष रूप से कहा कि भारत को विश्वगुरू बनाना है, भारत को विक्षित राष्ट बनाना है, न हमको ठकना है, न रुकना है, आगे बढ़ना है, और निश्चित रूप से मोदी जी एक महान व्यक्ति हैं, और मोदी जी के नित्रित में भारत विश भारत देश में और भी विकास के काम होंगे, हर व्यक्तिक उसकी मूल भुत सुईधाएं, गाउं, गरीब, किसान, महला और नौजवान, ऐसे सारे वर्ग को हमारी केंदर सरकार और राज सरकार की जो योजना है, उसका लाब मिलेगा, ऐसा हम सब प्रियास करेगे। दिल्ली से आप राइपूर पहुचे और सीधे संगठन की बैठक में सामील हुए, यहाँ पर चर्चा हुई है, क्या कुछ रहा है संगठन से, क्या निर्देश मिलें अब? दिल्ली से राइपूर आने के बाद सवजन तोर पर हमारे जो वरिष्ट हैं संगठन मंतरी मानी अजय जामवाल जी छेतरी संगठन मंतरी और मानी पवन साय जी हमारे प्रदेश संगठन महामंतरी, इनको हमने धन्यवाद दिया, उनका आसिरवाद लिया, क्योंकि उनके आ हासिल हुई, इसलिए हमने उनको धन्यवाद दिया, बिल्कुल ये थे भोजराज नाग जी जिन्होंने कहा कि संगठन के साथ बैठक हुए, वहीं मोदी जी के सपतगरंड में समारों में भी सामिल हुए, तो विकास के विजन को लिकर चर्चा हुई और उसी के साथ आगे बढ़ेंगे केमरमन राजेन शिंग के साथ अकाश उखला न्यूज 18 राइपूर 36 गड़ एंटीय के प्रमुख प्रदीप जोशी को लेकर 36 गड़ में भी सियासत कर माईपूर मुक्य मंतरी वोपेश बगेल का ट्वीट साम ने आया, सोशल मीडिया पर उन्होंने लिखा, पोस्ट लिखा है, लो भला, सूचना मिली है कि प्रदेश भाचपा सरकार ने CGPSC की कार्य प्रणाली सुधारने के लिए जो आयोग बनाया है, इसके प्रमुख वही प्रफेसर प्रदीप कुमार जोशी है, जो एंटीय के प्रमुख सदयस्य भी है, पूरा देश देख रह रहे हैं, उन्हें अब मुख्यमंत्री विश्णू देवसाय, हमारे बच्चों की विवस्था सुधारने के लिए बुलाएंगे, उन्होंने आगे लिखा है, कि अनुरोध है कि प्रदेश के बच्चों को सुरक्षत रखने की दरश्टी से ततकाल आयोकाध्यक्ष बदलने पर विचार करें, बिलासपुर से बड़ी खबर है, बदमाशों ने वकील से लूट किया है, घटना का सिसे टीवी भी साफने आया है, वकील की फिटाई करते नजर आ रहे हैं, बदमाश आरोप्यों के तलाश में फिलहाल पुलिस जुटी हुई है, तो अज्यात बदमाशों के द्वारा ये लूट की वार्दात को अंजाम दिया गया है, ये तस्वीरें बिलासपुर की आप देख रहे हैं, घटना का सिसे टीवी भी सामने आया है, जहां मैं गया हुआ था, वहाँ जैसे ही पहुचा, कुछ अज्यात लोगों के द्वारा, अचाना के मेरे पर हमला करते हुए, मेरे पाकीद में रखे, पाँच आया रूपार, बिलासपुर में लगातार अपरादियों के जो होसले हैं, आप देख सकते कि किस तरीके से एक वकील जो है, उसको बेरहमी से वो पीटते हुए बदमास दिखाई दे रहे हैं, इसके साथ ही उनके पास रखे, ज़रूरी जो दस्ता वेस्ते पाच अजार रूपेते वो लू बिलासपुर में लगातार अपरादियों के जो बेरहमी से वकील की पिटाई कर रहे हैं, उनको कब तक गिरफ्तार करती हैं, ये देखने वाली बात होगी। जो है, वो कहीं न कहीं मुगदर्शक जैसी स्थिती दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि लगातार अपराद बढ़ते जा रहे हैं, लगातार घटनाएं हो रहे हैं, लेकिन इसको रूप पाने में पुलिस जो है वो नकाम साबित हो रहे हैं फिलाल। आपको बता दे कि मीडिया रिपॉर्ट पर हाई कोट ने स्वतास अन्याल लेकर जनहत याचिका की तरह सुनवाई शुरू की। माबले को लेकर पहले हुई सुनवाई में सरकार ने बताया था कि राज्य सरकार ने पहले ही स्कूल भवनों और मुक्यमंत्री स्कूल जतन योजुना के सुधार के संबन में कदम उठाई हैं। पूरे राज्य में स्कूलों की पहचान कर स्कूल प्रवनन्ट से रिपॉर्ट मांगी है और जरूरत के मुताबक मरमत और नवीनी करण करानी के आदेश भी दिये गए हैं। अंबिकापुर का जिक्र करेंगे यहाँ पर एक बेघर परिवार ने आतमधा की चेतावनी दी है। लेकिन कुछ कच्छोए की चाल से कारवाई कर रही नगर निगम दस साल बाद भी उस घर पर कारवाई नहीं कर पाई। प्रिता का कहना है कि सिवा कुछ नहीं हुआ परिशानों कर निगम से कारवाई की मांग को लेकर कलेक्टर से फर्याद लगाई। 22 जून तक निगम दुआरा कारवाई नहीं करने पर कनेक्टर कारले में परिवार सहथ आतमधा करनी की चेताव ने दी है। एम आइसी मीटिंग भी हुई उसमें भी हमारे घर को जरजद घुरूसित किया गया है। चिचली गाव में मुलभुच स्वीधाओं की कमी हैं। सडख पानी जैसी मुलभुच स्वीधाओं से भी कोरवा जनजाती के लोग मरहूम हैं। इस गाव में दो हेंट पंप हैं लेकिन दोनों खराब हैं। ग्रामीर गंदे नाले का पानी पीने को मजबूर हैं। इस गंदे पानी को लाने के लिए भी उठें एक किलोमीटर का खराब रास्ता तैकरना पड़ता है। लगबग एक किलोमीटर का सफर तैकरके उचे नीचे रास्तों से होते हुए हम इस नाजे के पास महुचे हैं। नाजे का अब द्रिश्ट देखिए कि एक छोटा सा नाजा है। और इस नाजे में इन्होंने एक गड़ा खोदकर रखा है। और इस गड़े में पानी इकटा है। मैं अगर उसका द्रिश्ट से आपको करीब से दिखाना चाहूं। तो देखिए इस गड़े के अंदर काईयां जमी हुई है। कीडे तैर रहे हैं। लेकिन ये जो ग्रामीड है। इसी गड़े का पानी पीते हैं। इस गड़े कूझ इसानी भासा में चुवा काह जाता है। जो Robert task 9 और सीप ऐसा नहीं कि ये गर्मी के दिनों में यहां का पानी पीते हैं। आरे मौसम में इसी नाजे का यह लोग पानी पीते हैं। हम समस्या जानते हैं। हम समस्या है जानते हैं,ιο बाबा नादे का पानी तो साप नहीं है कैसे करते हैं आप लोग कपड़ा से छानते हैं अच्छा बोरिंग खोई लिओ निकल भी निकारेल इसने जुन गंदा पी हो था नब का करो पहां खो जो तो बारिस में आने में भी तो दिक्कत होता होगा फिसल के गिरते होंगे क्यों के छिए दांखो करोडों रुपे पानी की तरफ खर्च की जा रहे हैं इनके विकास के जिए खर्च किने जा रहा हैं लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि इन ग्रामिनों को आज तक आजादी के कई साजों बाद भी साफ पानी पीने को मौहिया नहीं है तो अब देखना होगा साब पानी इन पहाडी कोरों को महिया हो पाता ही है देखने वाली बात होगी दीपक्सी 18-36 गड़ जश्पूर बिलास्पूर का जिक्र करेंगे जहां पर कलेक्टर ने ओचक निरक्षन किया अस्पताल और सुसाइटी का निरक्षन किया गया एक्सपायरी दवाई देखकर कलेक्टर भड़क गए फार्मासिस्ट सूपरवाईजर को सस्पेंट कर दिया चकिस्ता सायक का इंक्रिमेंट रोग दिया है करगी खला और पिपर तराई का दौरा कलेक्टर के दौरा किया गया खरगोन में मौनसून से पहले एक्षन मोड में नगरपाले का नहजर आ रहा है जरजर मकानों को लेकर एक्षन में है नगरपाले का सरसट जरजर मकानों को नोटिस भीजा गया है साथ दन में अटाने का नोटिस दिया है साथ दन के बाद खारवाई फोंकी तरिके से एक्शन मोड़ विसेश रूप से जो जर्जर मकान है जो च्छतिकरस भवन है उसको लेकर नगरपाली का कामला जो है लगातार नोटिस जारी जारी कर रहा है और लगातार चेताओं नहीं दे रहा है कि इनको हटाया जाए मान्सून के पहले नगरपाली का कि आधिक किया हुआ है तकि मांसून के फूर्व यह लोग उतार लें मकान तक कम से कम जन्हानी से बचा जा सका इनको साथ दिन का समय दिया हुआ है तो फिर हम हमारे इस तर पर उतारने की कारवई करेंगे जिसमें होने वाला खर्चे भी इन लोगों से वसलिके जाएगा अगर बाली का ने समय आउदी दिया अगर समय में जो मकान मालिक है वह अगर अपने मकान को जो चति ग्रस ते उसको नहीं हटाते है तो नगरपाली का की दोरा उन पर कारवई की जाएगे मेरे पीछे आप देख सकते हैं किस प्रकार से जरजर और चति ग्रस भवन हो गए और यह चति ग्रस भवन मांसून में कोई भी बड़ा हासा कर सकते हैं इसको लेकर पूरी तरीके से नगरपाली का संबेदन सील है और नगरपाली का के दोरा लगातार नोटिस जारी किये जा रहे हैं आश्तोष प्रोहित निउजेटीन खरगोन ग्वालियर का जिक्र करेंगे आरूप की अस्पताल में हंगामा देखने को मिला डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ ने यूवक के पटाई करती यूवक पर नर्सिंग चात्रा से छेड़ चाड़ का आरूप लगा था और उसके बाद यहां पर मार पटाई शुरू हो गई मार पीर का वीडियो भी अफसा अपने आया है खबर भुपाल से है जहां पुलस ने चोर गिरों का खुलासा किया उन्हें बख़डा है पुलस ने इस चोर गिरों के चार आरूपियों को गरफ़तार किया इनके पास से चोरी के 18 बाईक बरामत की जोनके कीमत 16 लाख आँखी गई है भुपाल में लगातार वाहन चोरी के मामले साबने आने के बाद फुलस आरोपियों की तलाश में जुटी थे शेहर में लगे 30 सीसी टीवी कैमरे की जाच के बाद फुलस ने आरोपियों को गिरफ़तार किया अब बात सागर की जहां बस ऑपरेटरों ने अचानक से हर्ताल शुरू कर दी जिसके वज़से यात्रियों को काफी मिश्कुलों हुई दरसल नए रूट का बस ऑपरेटर विरोध कर रहे हैं आपको बता दें कि 15 माई से नए बस स्टांक से बसों का संचालन शुरू किया गया जिसकी वज़से बसों के नए रूट ताई किये गए जिसका बस ऑपरेटर विरोध कर रहे हैं भुपाल के लोगों के लिए अच्छी खबर है अब भुपाल की बड़ी जील में भी कश्मीर की डल जील की तरह शिकारे चलेंगे जिसकी तयारी भुपाल नगर नगम ने पूरी कर ली है 14 जून को बड़ी जील को शिकारी की सौखात मलेगी मेर मालती राय इसका उत्खाटन करेंगी खबर जबलपूर से है जहां इंग्जिनियरिंग स्टूडेंस ने वुमन सेफटी जैकेट बनाई है जो अकेली महीला के लिए बॉड़ी गार्ट की तरह काम करेंगी इस इंक्यूबेशन सेंटर के तीन स्टूडेंस ने कड़ी महनत के बाद इस जैकेट को तयार किया है और इसी के साथ ही खबर दिन भर के बुलिटन में फिलहाल के लिए इतना है